सो, आज की इस video पर हम जानने वाले हैं इस तरीके का रील वीडियो जो कैसे हम बना सकते हैं inshot app के अंदर। और इस तरीके का वीडियो जो आजकल इंस्टाग्राम पे बहुत ही तेज़ी से वायरल हो रहा है और इसे क्रिएट करना भी बहुत ही आसान है। तो बिना टाइम वेस्ट के एडिटिंग को स्टार्ट कर लेते हैं। वो first of all InShot app को ओपन कर लेंगे एंड उसके बाद वीडियो के ऊपर हमें क्लिक करके न्यू के ऊपर क्लिक करना होगा। Then photos वाला ये जो सेक्शन है इसमें आ जाना है और अपना फ़ोटो को सेलेक्ट करके जस्ट ऐड कर देना है, ठीक है। फ़ोटो ऐड हो गया। सबसे पहले आप यहाँ पे स्क्रॉल करो एंड एक बैकग्राउंड का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर क्लिक करके जस्ट ब्लैक सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। ब्लैक बैकग्राउंड सेलेक्ट करके डन कर देना। Then उसके बाद आपको कुछ भी करना है। अब यहाँ पे इसका रेशियो सबसे पहले हम सही कर लेते हैं नाइन इस टू सिक्सटीन में। तो कैनवास के ऊपर जाएंगे, नाइन इस टू सिक्सटीन को सेलेक्ट कर लेंगे एंड इसे अच्छे तरीके से जूम करके जहाँ आप रखना चाहते हो वहाँ रख लेना एंड इसे करना है डन। ओके, अब इसका ड्यूरेशन हमें फिक्स करना होगा, तो ड्यूरेशन के ऊपर जाते हैं एंड एडिट के ऊपर जाएंगे। पंद्रह सेकंड का इनफ होगा, दस या पंद्रह, तो मैं पंद्रह रख लेता हूँ एंड इसे डन करते हैं, ठीक है। Then फिर से डन करना है, तो यहाँ पे देख सकते हो कुछ इतना पंद्रह सेकंड का हो चुका। अब इसे हमें थोड़ा सा इसका ना ओपेसिटी थोड़ा कम करना है एंड इसे ब्लैक ब्लैक में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो उसके लिए आप यहाँ स्क्रॉल करना एंड ओपेसिटी का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है एंड इसे फिफ्टी के अप्रॉक्स रख देना, ठीक है। फिफ्टी फिफ्टी वन इस तरीके से रहे, कोई बात नहीं है, इतना रख के जस्ट डन कर देना है। अब हमें यही सेम फोटो को लेयर से लेके आना होगा, मतलब लेयर में लाना है तो आप यहाँ पे पी I P के ऊपर क्लिक करना एंड उसके बाद अपने फ़ोटो को सेलेक्ट करना, तो ये लेयर में ऐड हो जाएगा, ठीक है। देख सकते हो फोटो ऐड हो गया। अब इसे हमें रेक्टेंगल में जो कॉर्नर में थोड़ा सा टिल्ड टिल्ड था ना, उसे हमें बनाना होगा, मीन्स कर्व वाला। तो उसे बनाने के लिए आप स्क्रॉल करो, मास्क के ऊपर आ जाना एंड थर्ड वाले को सेलेक्ट करना, ठीक है। थर्ड वाले को सेलेक्ट करके आप यहाँ से इसे अच्छा से पहले एडजस्ट कर लेना जितना आपका फ़ोटो होगा, तो कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर देंगे। Then उसके बाद ना ये वाला जो आपको मिल रहा है एरो, इसे आपको थोड़ा सा इंक्रीज करना है सो डेट की कर्व बन सके। ओके, then उसके बाद डन कर देना। तो आप देख सकते हो यहाँ कर्व क्रिएट हो गया। अब इस फोटो का ड्यूरेशन पूरे वीडियो के लास्ट तक कर देंगे सो डेट यहाँ से इसे इंक्रीज करते हैं एंड वीडियो के लास्ट तक लेके आ जाएंगे। Then उसके बाद आपको यहाँ पे एक पार्टिकल इफेक्ट ऐड करना है। उस पार्टिकल इफेक्ट का लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ से गेन कर सकते हो। सो पी I P के ऊपर क्लिक करते हैं एंड वीडियो वाले सेक्शन के ऊपर जाएंगे। Then यहाँ से पार्टिकल इफेक्ट को सेलेक्ट करेंगे, तो इस वाले पार्टिकल इफेक्ट को सेलेक्ट करना है, इसे पूरा स्क्रीन में फिल करना है एंड यहाँ से इसे स्क्रॉल करके ब्लैक कलर को हटाने के लिए ब्लेंड के ऊपर आप चले जाना, then screen को सेलेक्ट करके डन कर देना, ठीक है। एंड अगर इसका लेंथ ज़्यादा है तो वीडियो के लास्ट में जाके स्प्लिट करके डिलीट कर देना। ओके, तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये पार्टिकल इफेक्ट ऐड हो गया। अब उसके बाद हमें यहाँ पे एक butterfly वाला जो वीडियो था उसे ऐड करना होगा। तो उसे ऐड करने के लिए फिर से पी I P के ऊपर क्लिक करते हैं एंड इस बटरफ्लाई को सेलेक्ट कर लेंगे, ऐड हो गया। अब इसका ग्रीन कलर हटाने के लिए आप यहाँ स्क्रॉल करना, क्रोमा के ऊपर जाना एंड इसे ग्रीन कलर को सेलेक्ट करके स्ट्रेंथ थोड़ा सा बढ़ा के जस्ट डन कर देना है, ठीक है। अब इसे अच्छे तरीके से एक कॉर्नर में आपको फिक्स कर लेना है, साइज इंक्रीज कर लेना एंड अगर थोड़ा सा टिल्ट करना हो तो आप यहाँ से रोटेट भी कर सकते हो। ओके, तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे इसे हम एडजस्ट कर लेंगे। उसके बाद अगर इसका भी ड्यूरेशन ज़्यादा है तो कम करेंगे, बट ये सही है तो रहने देते हैं, ठीक है। अब हमें यहाँ पे Lyrics video ऐड करना है, तो Lyrics video ऐड करने के लिए सिंपली सा पीआईपी के ऊपर क्लिक कर लेंगे एंड Lyrics video को सेलेक्ट करेंगे। कुछ Lyrics video का लिंक मैं दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, और बाकी तो आपको पता ही है कहाँ पे Lyrics video मिलेगा, ठीक है। तो आप गेन कर लेना। सो इस Lyrics video को सेलेक्ट कर लेते हैं, सेलेक्ट हो गया। इसका साइज इंक्रीज कर लेंगे एंड नीचे में फिक्स करेंगे यहाँ पे, ठीक है। Then इसका जो ब्लैक कलर है उसे हटाने के लिए आपको पता ही है, जस्ट ब्लेंड के ऊपर जाके स्क्रीन को सेलेक्ट करना होता है एंड हट गया, ठीक है। Then इसे आप अच्छे तरीके से यहाँ एडजस्ट कर लेना। तो ऑलमोस्ट यहाँ पे हमारा सारा काम हो चुका है, बस इसके लास्ट में आते हैं, एक्स्ट्रा पार्ट को यहाँ से जस्ट स्प्लिट करके डिलीट कर देते हैं, ठीक है। अब हमें जस्ट यहाँ पे एक स्टिकर नहीं इमोजी ऐड करना है ऊपर में, ठीक है। तो इमोजी ऐड करने के लिए आप यहाँ पे टेक्स्ट के ऊपर आ जाना, ठीक है। टेक्स्ट में आपको जाना है एंड अपने कीबोर्ड का जो इमोजी होता है आपको उसे यूज़ करना है। सो यहाँ पे कुछ इस तरीके का तीन चार इमोजी आप यूज़ कर सकते हो। मैं तीन इमोजी सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड उसके बाद एक कलर के ऊपर आप चले जाना, ठीक है। कलर्स वाले में आप जाओगे तो शैडो का एक ऑप्शन मिलेगा, इसमें जाके आप येलो को सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। येलो को सेलेक्ट करके एक्स को भी जीरो करना है, वाई को भी जीरो करना है एंड उसके बाद डन कर देना है। Then इसे आप ऊपर में यहाँ पे रख सकते हो, साइज अपने अकॉर्डिंग देख लेना कितना सही रहेगा एंड इसका ड्यूरेशन पूरा वीडियो के लास्ट तक कर देंगे। Then उसके बाद इसे डन करेंगे, ठीक है। तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का हमारा वीडियो बन के रेडी हो चुका, वीडियो बन जाए। Then उसके बाद सेव के ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्वालिटी अगर आप चाहो तो फोर के में कर सकते हो, बट थाउजेंड एटी इनफ होता है तो इतना ही रखेंगे एंड सेव के ऊपर क्लिक कर देंगे। ओके, तो इस तरीके से इस वीडियो को बनाया जा सकता है। I hope आपको हर एक स्टेप समझ आ चुका है और वीडियो भी पसंद आए। अगर वीडियो पसंद आ गया तो यार वीडियो को लाइक कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।